Hello everyone, welcome to my channel spicy aroma Sudha Ki Rasoi. ठंडियाँ शुरू हैं, इसमें नए आलू और गाजर मटर आने शुरू हो जाते हैं और इसकी सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है, मिक्स गाजर मटर आलू टमाटर प्याज की। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ की कटोरी की मटर छील के रख लिए हैं। उसी के उतना अमाउंट में ही उसी कटोरी के नाप से मैंने आलू छील कर काट कर रख लिया है। एक बड़े साइज़ का प्याज बारीक काट के रख लिया है। यहाँ पर गाजर काट के रख ली है, एक बड़े साइज़ का गाजर काट के रखा है। टमाटर दो लिया है मैंने और यहाँ पर लहसुन अदरक का पेस्ट है। जीरा लिया है हाफ़ टी स्पून हाफ़ टी स्पून मेथी दाना है और यहाँ पर है बड़ी मसाला बड़ी, आप जानते होंगे। तो ये घर की बनी हुई मसाला बड़ी है जो कद्दू के साथ मसाले मिक्स करके सन ड्राई करके बनाया जाता है। मार्केट में भी अवेलेबल रहते हैं, तो अगर आप बड़ी मार्केट से ख़रीद के रखते हैं तो आप ले सकते हैं। मसालों में हल्दी है, गरम मसाला है, कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर है, नॉर्मल रेड चिल्ली पाउडर है, सॉल्ट है, हींग है। और वापस मैं यहाँ अदरक लहसुन का पेस्ट दिखा रही हूँ जिसे मैंने बिल्कुल बारीक पीस के रख लिया है। ये वन टीस्पून फुल होगा, इतना ले सकते हैं। दो हरी मिर्च बड़ी बड़ी काट के डालेंगे, वो रख ली है मैंने। सरसों के तेल में इसे बनाएंगे। कढ़ाई रख ली है, सरसों का तेल अभी इस समय आप वन एंड हाफ टेबल स्पून डालेंगे और इसे अच्छे से सारे कढ़ाई पे फैला देंगे ताकि कढ़ाई अच्छे से ग्रीस हो जाए। इसमें हमें सबसे पहले क्या करना है, सब्जियों को मुझे भुनना है इसमें। तो ये मेरे स्टाइल में है, आप भी बनाते होंगे आलू मटर गाजर की मिक्स सब्जी, बट ये थोड़ा मेरे स्टाइल में है, तो इस स्टाइल में भी बना के देखिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो तेल जैसे ही स्मोकी गर्म हो गया था सरसों का, उस पॉइंट तक गर्म करना है और डाल देना है तीनों चीज़ों को। अब मैंने कढ़ाई को धीमी आंच पर साइड में रख दिया है। सब्जी भुनती रहेगी, बीच बीच में मैं चलाती रहूँगी। ढकना नहीं है सब्जी को, क्योंकि हमें उसे स्टीम करके कुक नहीं करना है, हमें उसकी भुनाई करनी है। और भुनी हुई सब्जी का अगर आप सब्जियों को भून लेते हैं, उसके बाद जो इसकी ग्रेवी वाली सब्जी बनेगी बहुत ही औसम टेस्ट आता है। तो इसे मैं कुकर में तीन विसिल दे के बनाऊँगी और ताकि गाढ़ी सी ग्रेवी वाली सब्जी हमें मिल जाए। यहाँ भी मैंने दो टेबल स्पून सरसों का तेल डाला है। स्मोकी गर्म होने पे जीरा मेथी डाल दिया है और यहाँ पर जो मसाला बड़ी थी वो हल्का सा तेल में फ्राई करके वापस निकाल लिया है मैंने। तो मेथी और जीरा जब भुन गया था, इसके बाद मैंने बड़ी निकालने के बाद इसमें प्याज डाल दिया है। प्याज को भी, प्याज की जो किनारियाँ हैं हल्की सी कलर चेंज हो जाए उस पॉइंट तक भुनना है। और यहाँ पर मैंने हींग डाला है अभी वन फोर्थ टी स्पून। हींग हमेशा बिल्कुल प्याज डालने के बाद डालें, नहीं तो वो शुरू में तेल में अगर आप डाल दो तो वो जल जाती है। तो प्याज डालने के बाद ही हींग डाला करें। यहाँ पर वन टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दिया है, जब थोड़ा सा कलर चेंज हो गया था प्याज का, और इसको ही भून लेंगे। और इसमें मैंने पूरी हल्दी डाल दी है।
हाफ़ टी स्पून तक हल्दी ले सकते हैं। तो हल्दी को थोड़ा सा तेल के साथ पका लेंगे ताकि हल्दी का कच्चापन ख़त्म हो जाए। और यहाँ पर इसके बाद मैंने टमाटर डाला है। दो मीडियम साइज़ के टमाटर मैंने कट किए थे, जिसका मैंने छिलका छील के निकाल दिया है। तो बिना छिलके वाले टमाटर हैं ये। हल्दी हमेशा टमाटर डालने से पहले डालें, सॉल्ट डालें। और यहाँ पर दो मिर्ची को मैंने मोटी मोटी काट के डाल दी है। बहुत ज़्यादा तीखी भी नहीं है और बहुत ज़्यादा फीकी भी नहीं है, तो मोटा मोटा डालें। अगर कोई मिर्ची नहीं खाता है तो वो निकाल सकता है और फ्लेवर अच्छा आ जाता है हरी मिर्च का। हल्का सा पानी डाल के मैंने ढक लिया है और यहाँ पर बीच बीच में मैं ये सब्ज़ी भी फ्राई कर रही हूँ धीमी आंच पर। जब तक मैंने कुकर में साइड में मसाला भुना था तो तब तक यहाँ पे सब्ज़ी फ्राई हो चुकी है। अब जब तक सब्जी वहाँ पे मसाला भुना जा रहा है ढककर, तेल अलग होने तक, तब तक इसमें पानी डाल देते हैं। तो यहाँ पर तीन से चार लोगों के बनाने के लिए मैंने दो कप पानी डाला है, क्योंकि मुझे इसे चावल के साथ और रोटी के साथ दोनों के साथ लेना है, तो थोड़ा सा ग्रेवी वाला बना रही हूँ। अगर आप सूखी बनाना चाहते हैं, कम ग्रेवी वाला, तो एक कप पानी डालें। कुकर में बनाने जा रहे हैं तो ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पानी जब तक कढ़ाई में बॉयल आएगा तब तक आप यहाँ मसाला देख लें। मसाला अच्छे से पक चुका है, तेल अलग होता हुआ दिखाई दे रहा है, आपको भी दिखाई दे रहा होगा। जो टमाटर हैं अच्छे से मशी हो चुके हैं, अच्छे से गल चुके हैं। और अब यहाँ पे एंड में यहाँ पे गरम मसाला और कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर और नॉर्मल रेड चिल्ली पाउडर और ये जो बड़ी मैंने फ्राई की थी इसको हल्का सा तोड़ दिया है मैंने। अब बड़ा अच्छा फ्लेवर आता है बड़ी का, अगर आपके पास हो तो ज़रूर ऐड करें इस तरह की टमाटर, गाजर, मटर, आलू की सब्ज़ी के साथ। और आप अगर इस तरह की सब्ज़ी बनाने जा रहे हैं तो ये टिप ज़रूर फॉलो करें। सब्ज़ी अलग से भून लें और मसाला जो टमाटर के साथ हम भून रहे हैं उसको अलग से भून लें, तेल अलग होने तक मसालों को अलग से भुनें, इससे सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनेगी। जैसे ही मसाला अच्छे से पक गया, तेल अलग होने तक, तब मैंने ये भुनी हुई सब्ज़ी जो पानी के साथ हल्का सा कढ़ाई में गर्म हो चुकी थी अब कुकर में ऐड कर दिया है। अब मसाले के साथ सब्जी और पानी को अच्छे से मिक्स करेंगे। पानी ऑलरेडी कढ़ाई में गर्म हो चुका था तो कुकर में डालते ही इसमें जल्दी से बॉयल आ चुका है। फ्लेम को हाई रखा है और यहाँ पर हाई फ्लेम पे ही तीन विसिल लगाऊँगी मैं। अभी आप सब्जी देख रहे हैं, सब्जी की रंगत अभी से अच्छी लग रही है तो बिल्कुल औसम बनने वाली है। ढक्कन लगा दिया है। हाई फ्लेम पर मैंने तीन विसिल आने दी थी, आप दो से तीन विसिल आने देंगे, दो या तीन। अब यहाँ पर तीन विसिल आने के बाद कुकर पूरी तरह से ठंडा है और यहाँ पर सब्जी डन है, तो आप देख सकते हैं। अभी क्या करना है आपको, हल्का हल्का कुछ आलू के पीसेस और कुछ हल्के से मटर मैश कर देने हैं, जिससे ये ग्रेवी अच्छे से गाढ़ी हो जाए। अलग अलग पानी और आलू, टमाटर, गाजर इस तरह से ना दिखाई दे। तो हल्का सा मैश किया है और हल्का सा एक मुट्ठी आप फ्रेश कटा हुआ धनिया पत्ता स्प्रिंकल करेंगे और ये सब्जी सर्व करने के लिए रेडी है।
गर्मा गर्म सर्व करें और ऊपर से भी थोड़ा सा धनिया पत्ता स्प्रिंकल कर देंगे। तो आप इसकी रंगत देख सकते हैं। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है राइस के साथ खाने के लिए। और आप इसे मॉर्निंग में भी बना सकते हैं, पूड़ी पराठा के साथ बहुत अच्छा जाएगा। गेस्ट आए हैं तो उन्हें भी ये सब्जी मॉर्निंग में बना के पूड़ी पराठा के साथ सर्व कर सकते हैं। लंच में राइस फुल्के के साथ और रात में भी आप रोटी के साथ इसे बना के दे सकते हैं। तो इस विंटर सीजन में आप भी मेरे स्टाइल से इस बार बनाइए आलू मटर गाजर की मिक्स सब्जी ग्रेवी वाली। और आज की रेसिपी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ऐसी आगे नेक्स्ट वीडियो में रेसिपीज़ को पाने के लिए। मिलती हूँ अगली वीडियो में। Till then take care of yourself. Bye bye.